जय हिंद तो हम लोग आज की klas शुरू करते हैं इसके पहले की klas में हम लोग उने रिमेंडल थियोर्म पढ़ रखा है रिमेंडल का बैसिक कॉंसेट हमने सीख लिया है और इसके पहले की वीडियो में फैक्टोरियल वाला सीरिस हम लोग उने तो बहुत सरे लोगों पर बिदो को तो यह समझ नहीं आया होगा तो इस वीडियो में मैं इसको एक्स्प्रेंड कर देता हूं देखें एक बेसिक सरूर है जैसे की फैक्टोरियल 8 है तो आप इसको लिखते कैसे आप इसको लिख सकते हैं 8 x 7 x 6 x 5 ऐसे करते आप इसको फैक्टोरियल 4 यहां पे लिख सकते हैं तो similarly यहां से concept जो निकला वो यह है कि factorial n को मैं लिख सकता हूँ n into factorial n-1 clear अब आप क्या किजिए यहां पर n की value 1 put कीजिए ठीक है तो factorial 1 तो यहां पर आगया और यहां पर क्या आगया 1 n की जगह पे into n-1 यह नहीं 1-1 1-1 क्या होगे factorial 0 और into में क्या है 1 और जिर्कोर में क्या है factorial 1 का value आपको पढ़ता है 1 होता है अब आप देखिए यहां से आपको यह वन में किसी भी चीज़ को into करते हैं तो उसकी value वही होती है जो value है मतलब 1 तो अपना multiplicative inverse होता है ठीक है तो यहां पर 1 इस तरफ आया ठीक है और यह वन में इसको into किया तो अब हम लोग अपने आज के topic पे चलते हैं चलिए तो अब इसका remainder निकालते हैं यह सब questions वने लिख रहा है पहले से ही अब आप देखिए यह 1 2 3 4 5 6 ऐसे करते करते कहां तक लिखा है 93 तक हम लोग को इसका क्या निकालना है तो आप कल वादा concept याद कीजिए 8 को हम लोग क्या लिख सकते हैं तू की पावर 3 तू की पावर 3 लिख सकते हैं अब divisibility rule तू की पावर 3 है तो हम लोग किसी भी चीज को इसको डिवाइड करने से पहले लाश्ट का कितना डिजित देखना है और आप देखिए 1 2 3 4 ऐसे करत है तो लाश का 3 विजित कौन सा हो गया 293 बस उसी को पकड़ के बाहर ले आगे 293 अपॉन में 8 अच्छा अगर आपको इसमें भी डाउट जाता है कि इसमें से फिर रिमेंडर क्या होता है तो फिर देखिए आप सिंपल से लिख के इसको डिवाइड कर सकते 293 डिवाइड है 8 8 3 24 24 9 में से 4 गया 5 इधर बचा 3 ठीक है आप 8 से 53 के करीब पहुंच रहे है 8 6 जा 48 कितना बचा 5 बचा बस यह जो है वो तो अपना अंसर है रिमेंडर हो गया ठीक तो यहां से आप इसको सिंपली डिवाइड कर सकते है 293 अपन एट और फिर अपना रिमेंडर जो आना था वो आ गया 5 ठीक है इतना बड़ा को आपने ऐसे रिमेंडर निकाल दिया बस अपने को रिमेंडर से मतलब है यहां पे भी सेम काम लोग करेंगे 125 इसको अपने को कि से मतलब है लाश्ट के तीन डिजिट से मतलब है 1 3 5 7 11 13 12 इस सीरीज को देख को समझने है कि कि आपको समझना है कि यह किसका सीरीज है यह और नम्मेर का सीरीज है तो 95 के जैसे आम ले यहां पर यहां पर सके पहले आया होगा 93 और अपने को लाश्ट के तीन डिजित से मतलब है तो 395 395 को लेके बाहर आजएगे 395 divided by 125 अगेन आपको यहां पर आप इसको कैंसलोड भी कर सकते हैं मेरे कैंसलोड जिफिर जिससे कैंसलोड करना रहते हैं उससे लाश्ट मुल्टिप्लाइ भी करना रहते हैं 395 अपन में 125 395 अपन में 125 इसके हम लोग को क्या करना है तो इसक आप सिंपली लिख के डिवाइट कर सकते हैं 395 और यह होग 125 125 से इसके करिक पहुंचे थी टाइंस पहुंचेंगे 375 और यह आए ना 20 माइनस और रिमेंडर तो यह आपका क्या है आंसर है इसका रिमेंडर कितना आ गया इसका रिमेंडर आ गया 20 ठीक अब आप आजए यह थर्ड कोशन बहुत ही अच्छा कोशन है 2357 11 और यह 97 तक इसे गया है और लाश में वह यह 125 इसमें तो आप 5 की पावर 3 यूज कर सकते हैं लाश के तीन डिजित से ही अपने को मतले है ठीक है लाश के तीन डिजित से ही मतले है लेकिन कॉंसेप्ट ही है कि लाश के तीन इसको देखिए 23572 आप इसको simply odd number की series नहीं गूल सकते क्योंकि 2 तो even number हो गया तो यह को इसा number हो गया composite number का सीरीज है अब आप सोचिए 97 के जश्ट पहले composite number कौन से आता है 89 89 आता है ना composite number 97 पे जश्ट पहले तो यहां पे क्या लिखा होँआ 89 लिखा होँआ अब अपने को किस्सा मतलब है लाश के तीन डिजिट से मतलब है 997 997 डिवाइड़ में 125 ठीक है अब आप सोचिए आप इसके करीड पहुचने की कोशिश कीजिए 125 से 1000 आ जाएगा ना 125 से 1000 में आ जाएगा इसके करीड लेकिन यह से तीन कम है तो इसलिए य इसदेर माइनस में नहीं होता तो हम लोगते कड्यांगिए 125ुट्वाइब से से प्लस कर देंगे 3ग प्लस कर देंगे रिखे कैं 2 यहां ते यहां पर तो आपन क्या करते हैं ऐसे questions में सबसे पहले digits नंबर में आ जाते हैं यह 97 डिजिट्स तो रिखा है लेकि यह कौन से नंबर होगा आखरी यह अपने को पता लगाना है य सो इसको अईसे को सबसा होगे तो कितना बच ग Secrets अबिजिट्स इस सभी डीजिट्स तौ इसको अपने को कर देंगे लिए डिजिक्स वाले नंबर कितने यह पता लगने के लिए तो यहां से आएगा नसर 44 ठीक है फॉर्टीफॉर में आप क्या कि इस नाइन को जो समय को माइनस किया था इसको प्लस कर दिजिंए 44 प्लस 9 इतना होगा 53 53 तो आखरी नंबर जो इसमें लिखा होगा इन डिजिट्स में ऐसे करते करते 97 वो लिखा है इसमें जो आखरी नंबर लिखा होगा वह आएगा 123 यह सब नंबर से 123452 अपने को 4 मतलब 2 की पाफर 2 तो फिल से अपका बेसिक पुराना रोला या लाश्ट का दो नंबर यूस कीजिए यहां के दिखें 53 divided by 4 4 से इसके करीब पहुंचेंगे 4 13 जा 52 रिमेंडर क्या आ गया 1 ठीक अब यह जो काम मैंने किया इसको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं कि क्यों मैंने यहां से 9 और यह बोट बड़ा नंबर इसमय समझने जाएंगे तो नहीं समझ पाएंगे इस लिए हमें थोड़ा छोटा नंबर करते हैं हम लोग माने लेते हैं कि 15 डिजिट दिया हुआ है 15 डिजिट ऐसे लिखा हुआ है 15 डिजिट तो 15 डिजिट में आकरी नंबर कहा तर जाता है यह आपन देखते हैं देखें 123456789 10 11 12 13 14 और यह 15 ठीक है यह एक डिजिट्स डिजिट्स इसको नंबर मत समझें यह डिजिट्स ठीक है तो यह आप खुद देखें यहां पर फर्स्ट नंबर यह हुआ सेकंड नंबर यह हुआ थर्ड नंबर ऐसे करते करते हैं लाश्ट में आखरी नंबर आपको क्या आया है ठीक है इसी चीज़ को हम लोग यह तो 15 डिजिट ता करके हम लोग ऐसे लिख कर पाए लेकिन तो इसके टीक है यह बड़ा नंबर लें जैसे 97 डीजिट यह 85 डीजिट तो एसे लिख के काउंट तो नहीं कर सकते ठीक है तो इसके निए तरीका क्या है अब फिटीन से मैंस्ट देखें शुरूआत के नौ डिजिट यह शुरूआत के नौ डिजिट जो सिंगल डीजिट है जो single digit है मतलब single number उनको मैंने माइनस कर दिया कितना बचा 15 मैंने 6 डीजिट अब यह जो इसमें 2 डीजिट वाले number रिखाए होंगे जैसे 10 11 12 तो यहां तक पहुचने के लिए हम लोग इसको 2 से रिवाइट करेंगे क्योंकि टू डीजिट वाले हैं सारे numbers अब इतना आया 3 अब इस 3 में आप इस 9 को क्या कर दिजिए प्लस कर दिजिए 3 प्लस नहीं 3 प्लस नहीं 12 यहीं था हमारा आखरी नंबर देखिए 12 पहुचके नाम लोगा तक सेम काम मैंने यहां पर किए 97 डिजिट्स लिख्या हुए थे मेरे को यह पता लगाना था कि आखरी नंबर कौन सा है तो मैंने 97 मैंसे पहले नाइन डिजिट्स घटा दिये जो की सिंगल विजिट वाले थे सिंगल टम वाले थे इसे लिखा हो तो ऐसे कितने डिजिट्स एसे कितने नंबर एंट इसले हम ने तूसे डिवाइट किया है 44 में इसी 9 को प्लस कर दिया तो यह हमारा आकरी डिजिट हमको मिल गया 53 और फिर हमने इस पूरे सिरीज को अपने नंबर में बदल लिया 1 2 3 4 5 ठीक है ऐसे करते करते लाश में 52 और 53 उसके बाद यह हम लोग को 4 से डिवाइट करके रिमेंडर बता लगाना था 4 का मतलब 2 का स्क्वेर लाश के दो जीजित से अपने को मतलब है ठीक है तो 53 बाइफोर इसके करीप पहुँचेंगे तो रिमेंडर बान आएगा सिंपल अगर आप अच्छे से पड़े होंगे तो यह कॉंसेप्ट हर को डिविजिबिलिटी रूल में बताते ही बताता है अब देखिए हम लोग इस सेकंड वाले को सौल करने की कोशिश करते हैं इसमें भी सिमिलर कॉंसेट लगी ना बस अपने को थोड़ा सा ध्यान रख तो यहां से कितना आएगा 85 में से 9 गया 76 डिजिट्स अब इसमें से 2 को हम लोग डिवाइट करेंगे क्योंकि 76 डिजिट्स ऐसे जिसमें 2 डिजिट वाले नंबर लिखे होंगे 10 11 12 13 14 ऐसे वाले तो यहां से कितना आएगा 236 16 38 ठीक है यह जो 38 आया है आपका इस 68 में आप क लगे हैं कि यह हमारे क्या बज़िया आफरी डिजी तो यह जो लिखा है अब इसको हम लोगे करेंगे 123 45 ऐसे करते करते इसमें आक्री डिजिट लिखा होगा 84 इसमें आकरी डिजिक लिखा होगा 47 से पहले 46 और फिर 47 और 525 तो इसका मतलब 5 की पावर 2 और 5 की पावर 2 मतलब हम लोगों को लाश के कितना डिजिट देखने है तू डिजिट देखने है 47 इसको बाहर ले आए लोग इसको माइनस ले लेते हैं और माइनस में रिमेंडर होता नहीं है इसलिए 25 माइनस 3 25 प्लस 3 यहां पर आपका आज़ा जाएकर 22 इसका रिमेंडर है दिखिए ऐसे कोश्चन आए जो करीब हो जो करीब हो वहां से ले लिजिए अगर आप इसके ऊपर बीजाते तो भी प कोशिश किजिए प्लस मैनस अबन कर सकते हैं थैंक यू अ क्लийा कोशर कि जुए जो मिंजाए जो करल दो भी एना प्रो weeks कि इसके ऊपरoks इसके फ्लसमा है दो हाज़ाईरा है दोका वहां सूतिए दे झाले उन prayer क्लीज है जो औलेकर दो वहां से जे हैं कि वहां सिаты दो कि दो हमाम को मैं वहां से जेकते हूम अत्लस दो करीड़र हैं